हेलो फ्रेंट्स तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हमारी क्लास 11 हॉन्बिल बुक की फर्स्ट पोयम और फोटोग्राफ की एक समरी इस पोयम की ओथर है शिरली ताउलसन पोयम की स्टार्टिंग में हमारी ओथर एक फोटो की तरफ देख रही होती है उस फोटो में उनकी मदर और उनकी दो कजन्स बैटी और डॉली थी और ये फोटो तब खीची गई थी जब उनकी मदर सिफ बारा साल की थी और वो अपनी कजन्स के साथ बीच पर बोटिंग करने गई थी ये फोटो उनके अंकल ने तब खीची थी जब उनकी मदर अपनी दोनों कजन्स का हाथ पकड़ के खड़ी थी और उनकी मदर दोनों के बीच में खड़ी थी उनकी मदर उन तीनों में सबसे बड़ी थी उस फोटोग्राफ में तीनों समाइल कर रहे थे और क्योंकि तब हवाय चल रही थी तब उनके बाल उनके उनकी चेहरे की तरफ आ गए थे इसके बाद आथर बताते हैं कि उनकी मदर का बहुत ही प्यारा चेहरा था और ये फोटो तब खीचा गया था जब आथर पैदा भी नहीं हुई थी उसके बाद हमारी आथर हमें बताते हैं कि इतने सालों बाद जब उनकी मदर इतनी बड़ी हो गई थी तब उनका चेहरा बिलकुल बदल गया था पर वो सी बिलकुल अभी भी सेम ही दिखता था फिर आथर हमें बताती हैं कि उस फोटो के खीज़ आने के 20-30 साल बाद जब उनकी मदर उस फोटो को उनके साथ बैट कर देखती थी तब वो उसे देखकर बहुत हस्ती थी और उनकी कजन्स बैटी और डॉली की ड्रेस पर कमेंट भी करती है इसी के बाद ही ऑथर हमें बताती है कि जिस तरह उनकी मदर की बीच पर बिताई हुई छुट्टियां उनका पास्ट थी वैसे ही अब ऑथर के लिए उनकी मदर की वो स्माइल उनका पास्ट बन चुकी है और उन दोनों ने कुछ ना कुछ खोया है जिसके कारण वो दोनों ही बहुत उदास है इसके बाथ हमें ऑथर बताते हैं कि उनकी मदर की डेथ 12 साल पहले ही हो चुकी है और क्योंकि अब वो बिलकुल अकेली रहती हैं उनके साथ कोई बात करने वाला उनके साथ कोई हसने वाला कोई नहीं है उनके आसपास बिलकुल शान्ती है और इसी शान्ती ने उन्हें बिलकुल शान्त कर दिया है अब उनके पास कहने के लिए कुछ भी नहीं बचा है और इसी के साथ एंड होती है ये बोयम और फोटोग्राफ अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इससे लाइक करें और आप ऐसी वीडियो को अगर देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो अब मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में थेंक यू